हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं all new updated Mahindra XUV three XO के बारे में। यहाँ पे लुक्स देख लीजिए भाई, पूरी तरह से चेंज कर दिए गए, काफ़ी बेहतरीन से लग रही है। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो सात लाख उनचास हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होगा और टॉप चला जाता है पंद्रह लाख उनचास हज़ार एक्स शोरूम तक। भाई सीधे कॉम्पिटिशन देती है Tata Nexon, Hyundai Venue, Kia Sonet जैसी गाड़ियों को। अभी आपके सामने इसका mid M X three pro variant खड़ा हुआ है। आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। इसमें जो वेरिएंट आते हैं M X one, M X two pro, M X three, M X three pro, A X five, A X five L, A X seven और ए एक्स सेवन एल, ये आपको बहुत सारे वेरिएंट यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एडास, 360 डिग्री कैमरा जैसे Features मिलेंगे अब Mahindra XUV 3xo के अंदर। और सेफ्टी तो आपको पता ही है, इसके अंदर आपको मिलती है 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग जो इसको ग्लोबल एनकैप ने दे रखी है। की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको की मिलेगी जो रहने वाली फिलिप की, महिंद्रा की पुरानी की जैसे सेम यहाँ पे महिंद्रा की branding, lock unlock, boot unlock करने का बटन मिलता है। जैसे आप लॉक अनलॉक करेंगे तो इसके इंडिकेटर जो है ब्लिंक करते हैं। और जो दूसरी वाली की है वो भी सेम आपको यहाँ पे रिमोट सेंटर लॉकिंग की ऑफर की जाती है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो सबसे पहले आप फ्रंट फेसिया देख लो, काफ़ी बढ़िया मस्कुलर से लुक्स आपको मिलेंगे। यहाँ पे सेंटर में मिलती है महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसकी पूरी ग्रिल है। ऊपर आपको क्रोम ट्रीटमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एडास और 360 डिग्री कैमरा मिलता है। नीचे देख लीजिए सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट है, 201 मिलीमीटर का अब आपको मिलेगा इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जाते हैं, इनका थ्रो भी आपको काफ़ी अच्छा सा मिलेगा। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है। नीचे आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिल रहे इस वाले वेरिएंट के अंदर। इसके ये जो सी शेप्ड में डी आर एल हैं देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। ये तो गई फ्रंट फेसिया की बात। ऊपर देखेंगे तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस बोनट के ऊपर, एंड उसके ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको इस वेरिएंट के अंदर सनरूफ मिल रही है, लेकिन जो छोटी वाली है पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलेगी। पीछे आपको मिलता है नॉर्मल सा एंटीना। आप चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। अब साइड से दिखाते हैं आपको क्या कुछ ऑफर किया गया है इसके M X three pro variant के अंदर। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स मिलते हैं। जो व्हील्स हैं वो आपको हाइपर स्टाइल मिलेंगे, मतलब एलॉय जैसा फील देते हैं, बट ये एलॉय नहीं है। ये 16 इंच के रहने वाले व्हील कवर्स आपको मिलेंगे, स्टील व्हील रहते हैं और सेंटर में आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है। एंड ऊपर देखेंगे तो इतना कुछ आपको मिलता है सस्पेंशन का ट्रेवल, एम आर एफ के आपको यहाँ पर टायर्स दिए जा रहे हैं। ये आपको प्लास्टिक के यहाँ पे व्हील कवर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, डिस्क ब्रेक, चारों पहियों में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगी। महिंद्रा की टायर्स आपको यहाँ मिलते हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह का यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल जाएगा। ऊपर आपको क्लैडिंग मिलती है। अब बात करते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो देख लीजिए ऑटो फोल्डेबल नहीं है। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर मिलती है। इलेक्ट्रिक भी आप इनको एडजस्ट कर सकते हो। बाकी बी पिलर आपको मिलता है यहाँ पे पूरा मैट फिनिश में, A pillar glossy black finish में। रूफ देख लीजिए, सनरूफ, पीछे आपको मिलेगा एंटीना। और चारों पहियों में आपको मिलती है disc brake X U V three XO के अंदर। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। ऊपर से डलवाएंगे यहाँ पे पेट्रोल और डीजल। कैपेसिटी की बात करें तो 42 लीटर की कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाएगी।
इंजन स्पेक्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पहले की तरह सेम तीन इंजन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। 1.2 लीटर का पेट्रोल, 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। अभी आप देख रहे हैं 1.2 लीटर पेट्रोल को 110 bhp और 200 एनएम का टॉर्क निकालता है। अगर आप डीजल की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे 115 bhp और 300 एनएम का टॉर्क मिलेगा। पेट्रोल में आराम से 17 से 18 और डीजल में 20 से 21 तक का माइलेज आप निकाल सकते हैं। यहाँ पे कोई डिफॉगर, कोई वाइपर नहीं है, हाई शॉप लैंप है, ऊपर आपको नॉर्मल सा एंटीना देखने को मिल जाता है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे महिंद्रा की branding X U V three XO की बैजिंग मिलती है और यहाँ पे देख लो कोई कैमरा नहीं आता इस वाले वेरिएंट के अंदर। बाकी टेल लैम्प्स की बात की जाए तो कनेक्टिंग टेल लैम्प्स हैं, पूरे बूट में चलते हैं और यहाँ पे टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाएगी। नीचे रिफ्लेक्टर, सिल्वर इंसर्ट्स, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी जा रही हैं। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो यहाँ पे मिलता है मैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। भाई स्पेस देख लो, चार चार ट्रॉली बैग यहाँ पे रखे हुए हैं। अब स्पेस इसमें बढ़ चुका है, तीन सौ चौंसठ लीटर का बूट स्पेस यहाँ पे हो चुका है। पार्सल ट्रे इस वाले वेरिएंट में नहीं आती, आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं। तो स्पेस की दिक्कत खत्म हो चुकी है जो पहले थी इसके अंदर। यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर्टी रेशियो वाली सीट मिल जाएंगी और यहीं पे आपको लीवर मिलते हैं इनको फोल्ड करने के लिए। अब चलिए बूट को करेंगे बंद और चलेंगे इसके रियर कैबिन की तरफ। पूरा rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से दिखाएंगे। अगर वारंटी की बात करें तो तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। बाकी सेफ्टी मैंने आपको बताई है, फाइव स्टार की मिलती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये रहे इसके बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो पहले की तरह आपको सेम डुअल टोन कलर में देखने को मिलता है। तो डोर ट्रिम आपको पहले की तरह बिल्कुल सेम मिलता है, white and black finish. And आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखेंगे पूरे में आपको प्लास्टिक फिनिश देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे डोर ओपनर है, स्पीकर की प्लेसमेंट है, यहाँ पे पाउंडो के कंट्रोल्स हैं। एंड नीचे आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस। रियर कैबिन में इतना कुछ लेग रूम, हेड रूम मिलेगा। फैब्रिक की सीट्स रहती हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। बाकी ये रही इसकी की। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है। मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। नी रूम देख लीजिए, लेग रूम देख लीजिए, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी बढ़िया सा देखने को मिल जाएगा। कोई भी पॉकेट्स यहाँ पे मिल, नहीं मिलती हैं आपको सीट्स में। एंड अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे रियर एसी वेंट्स आपको मिलेंगे। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है कुछ स्पेस, टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है, बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको मिलेगा। सारी चीज़ यहाँ पे दी जा रही हैं। एंड कोई आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलेगा यहाँ पे सेंटर में। हेडरेस्ट हैं जो कि एडजस्टेबल रहेंगे। एंड ऊपर आपको मिलते हैं यहाँ पे ग्रैब हैंडल, कोट हुक, यहाँ पे रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहने वाली है। ये रही इसकी सनरूफ। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी। अब बात करते हैं इसके फ्रंट डैशबोर्ड की। तो भाई पहले से देख लो कितना अच्छा हो चुका है। सामने आपको मिलता है ten point two five inch का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। पहले आपको छोटा मिलता था, अभी इसको आगे प्रॉपर बैठ के कवर करते हैं।
तो इस वाले वेरिएंट में आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा, वो आपको मिलेगा टॉप में। ये रहा इसकी बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको रियर की तरह मिलेगा डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है डोर ओपनर, ओ के कंट्रोल्स, चारों पाउंडों के कंट्रोल्स आपको पीछे देखने को मिल जाएंगे। लॉक अनलॉक के बटन है, नीचे काफ़ी अच्छा सा स्पेस, स्पीकर की प्लेसमेंट। ये रहा इसका फ्रंट कैबिन, काफ़ी सुंदर लग रहा है डुअल टोन कलर में। और यहाँ पे लगाते हैं इसकी की। और साइड में देखेंगे आपको ट्रैक्शन और आइडियल स्टार शॉप के बटन देखने को मिलते हैं। नीचे आपको मैनुअल ए बी सी पेडल्स, और यहाँ से आप फ्यूल कैप ओपन कर सकते हो। ये रही इसकी फैब्रिक की सीट, सिक्स एयरबैग आपको मिलते हैं, उसकी बैजिंग भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारी चीज़ें कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको नज़र आने वाला है इसका फ्रंट डैशबोर्ड। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका क्लस्टर। तो ऐसा कुछ आपको यहाँ पे क्लस्टर देखने को मिलता है। एक तरफ आरपी मीटर, एक तरफ स्पीडोमीटर, पहले की तरह सेम मिलेगा। 220 तक की टॉप स्पीड है, बीच में आपको एमआईडी मिलती है जिसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। टीपीएमएस भी आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, सारी चेक लाइट्स हैं और इस एमआईडी को आप स्टीयरिंग पे दिए गए बटन से कंट्रोल कर पाओगे। स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा जिसके अंदर आपको कोई लेदर फिनिश नहीं मिलती है। सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो मिलेगा। यहाँ पे मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, कॉल के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल और एमआईडी के बटन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे वाइपर और इधर आपको दिए गए हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। एंड अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, लेकिन अभी बैटरी हो रखी है इसकी डेड, तो मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। 10.25 इंच का है, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे नीचे एसी के वेंट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो हैजार्ड के स्विच, सारे बटन्स आपको देखने को मिलेंगे, स्टीयरिंग मोड के बटन। और नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एसी के सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। एंड उसी के नीचे आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, आप इसको ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं। मैनुअल हैंड ब्रेक है, दो कप होल्डर्स हैं। यहाँ पे wireless charging pad, USB charging port और ये रहा इसका आर्मरेस्ट। इसके अंदर भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की। तो ग्लव बॉक्स के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस मिलेगा। एंड ये डुअल टोन कलर में है। यहाँ पे विजिबिलिटी वो भी आपको काफ़ी बढ़िया सी मिलती है XUV 3xo के अंदर। एंड ऊपर देखेंगे तो इधर सनवाइज़र में कोई मिरर नहीं दिया गया है। एंड यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट, सनग्लास होल्डर, यहाँ पे लाइट के सारे कंट्रोल्स। इधर सनवाइज़र में देखें तो यहाँ पे मिरर आपको मिलता है कवर और लाइट के साथ में। और ये रही भाई सनरूफ, अभी बैटरी डेड हो रखी है तो इसको ओपन नहीं कर सकते हैं। सिक्स एयरबैग आपको इंटीरियर के अंदर देखने को मिल जाते हैं।
ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी Features और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, central locking, power door locks, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, electronic speed control, follow me headlamps और यहाँ पे आपको दिए जाने सिक्स एयरबैग। प्राइसिंग की बात की जाए तो M X three pro variant है नौ लाख निन्यानवे हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग ग्यारह लाख तीस हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ती है। On road prices state to state vary कर सकते हैं, आप अपने शोरूम पे जाके पता कर लीजिएगा। तो ये थी XUV 3xo। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to Narayan automobiles Hazratganj Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Mahindra cars visit this showroom. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।